नाम है Ajay yadav और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं लारावेल के अंदर आप सॉफ्ट डिलीट्स कैसे कर सकते हैं। यानी कि एक रिकॉर्ड को यदि आप डिलीट करते हैं डेटाबेस से तो वो परमानेंट डिलीट ना हो करके वो टेम्परेरी रूप से डिलीट हो सके, ठीक है, ताकि आप उसे बाद में रिकवर कर सकें। तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं, सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट करके या soft delete प्रोजेक्ट करके, और फिर उसके अंदर हम PHP artisan serve command run करते हैं। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर मेरे पास एक फ्रेश लारावेल इंस्टॉलर मेरे पास है, ठीक है। अभी हमें क्या करना रहेगा कि इसको अपने टेक्स्ट एडिटर में ओपन करना रहेगा और .env के अंदर हमें डेटाबेस को चेक करना रहेगा। तो जो ये हमारा डेटाबेस है soft delete प्रोजेक्ट करके, इसको हमें अपने XAMPP server के अंदर क्रिएट कर लेना है, यानी कि अपने सर्वर के अंदर जो भी आप सर्वर यूज़ कर रहे हैं। अब ये कनेक्टेड हो चुका है। अब हमें क्या करना रहेगा कि इसके अंदर जो भी हमारे पास माइग्रेशंस हैं उसके अंदर यदि आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर लारावेल बाय डिफ़ॉल्ट आपको कुछ माइग्रेशंस देता है। यहाँ पे जो हमारा यूजर्स टेबल है उसके अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ फील्ड्स हैं ऑलरेडी, और यहाँ पर हमारे पास सीडर है। सीडर के अंदर आप क्या कर रहे हैं कि आप जो है कुछ फैक्ट्री रन करके कुछ डेटा अपने डेटाबेस के अंदर डमी डेटा जो है वो आप डाल रहे हैं। तो अब हमें रन करना रहेगा PHP artisan migrate और सीड भी करना रहेगा। सीड से क्या होगा कि आपके डेटाबेस के अंदर डेटा डमी डेटा आपको मिल जाएगा। तो यदि मैं यहाँ पर जाता हूँ और मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, यूजर्स टेबल में आप चलेंगे तो यहाँ पर आप देखिए आपको 10 रिकॉर्ड आपको मिल चुके हैं जो कि है डमी रिकॉर्ड्स। ओके, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं कि अपने राउट्स फाइल को खोलते हैं, यानी कि web.php को, और वहाँ पर हम उस मॉडल को एक्सटेंड करते हैं। जैसे कि आपके है यूज़र मॉडल, तो उसको हमने यहाँ पे फैच कर लिया है और यहाँ पर हम सभी यूज़र्स को गेट करते हैं और उसको डीडी कर लेते हैं रिकॉर्ड को। हम यहाँ पे टू एरे लगा देते हैं, टू एरे इसलिए ताकि वो थोड़ा विजिबल हो सके एरे की फॉर्म में, ठीक है, थोड़ा आसानी हो जाएगी हमें उसको देखने में। तो अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। अब आप देखेंगे यहाँ पे देखिए 0 से लेकर के 9 तक है, यानी कि 10 रिकॉर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर डेटा हमें फील्ड ऑलरेडी है जो कि हमने अपने फैक्ट्री से फील्ड किया था। अभी हम क्या करते हैं कि हम फर्स्ट रिकॉर्ड फैच करते हैं और उसको डिलीट कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर किया यूज़र फर्स्ट और मैंने इसको क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। तो अभी जैसे कि कोई एक यूज़र को यदि हम डिलीट कर देते हैं या कोई यूज़र अपनी जैसे कि कोई एक सोशल मीडिया एप्लीकेशन और वहाँ से यूज़र अपनी प्रोफाइल को डिलीट करना चाहता है, तो उस केस में क्या होगा कि ये परमानेंट डिलीट हो जाएगा। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे 8 रिकॉर्ड है और मैं यहाँ पर डेटाबेस में जाकर यदि मैं रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर देखिए रिकॉर्ड हमारा ID 1 permanent delete हो चुका है, क्योंकि फर्स्ट वही था ID 1, तो अब वो परमानेंट डिलीट हो चुका है। हमें परमानेंट कोई चीज़ डिलीट नहीं करना है, हमें ऐसा रखना है कि बाद में यूज़र का यदि मन बदल जाए तो वो उसको क्या कर सके, अपने अकाउंट को रिकवर कर सके, या फिर आप उसको ट्रैश में डाल देंगे और फिर ट्रैश से आप उसको फैच कर पाएंगे। तो उस चीज़ के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर लिखना है टेबल सॉफ्ट डिलीट्स करके, एक यहाँ पर आपको कॉलम आपको ऐड कर लेना है सॉफ्ट डिलीट्स करके, और ये आपका फंक्शन क्या करेगा कि आपके टेबल के अंदर डिलीटेड एट प्रॉपर्टी आपको डाल देगा कि यदि कोई आइटम डिलीट होता है तो उसको वहाँ पर वो डेट्स वगैरह फील्ड कर देगा। यहाँ पे यदि हम देखते हैं तो हमें डेटाबेस से हमें क्या करना रहेगा कि soft delete आपको इंपोर्ट करना रहेगा अपने यूज़र मॉडल के अंदर, यानी कि जिस मॉडल के अंदर आप soft delete परफॉर्म चाहते हैं उसके अंदर क्या करना रहेगा, आपको ये soft delete आपको डालना रहेगा। ये एक ट्रेट है इसके अंदर क्या है कि कुछ फंक्शंस हैं जो आप यूज़ कर पाएंगे डिलीट करते टाइम पे या फिर फैच करते टाइम पे। तो इस ट्रेट के अंदर यदि आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए फॉल्स है यहाँ पर अभी फ़िलहाल के लिए, और यहाँ पर आप देखेंगे कि अलग अलग तरीके के आपको फंक्शन मिलेंगे, जैसे कि बूट सॉफ्ट डिलीट्स है, और यहाँ पे क्या है कि इनिशियलाइज सॉफ्ट डिलीट्स करके है, इनिशियलाइज करने के लिए है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए फोर्स डिलीट है, यानी कि कोई भी आइटम आप जो फोर्सफुली आप जो डिलीट करना चाहते हैं। यहाँ पे अलग अलग तरीके के मेथड्स आपको मिलेंगे जो आप इन मेथड्स को आप यूज़ कर पाएंगे। जैसे रिस्टोर है, यदि कोई आइटम डिलीट हो चुका तो उसको आपको रिस्टोर करना है, यानी कि दोबारा से उसको अपने डेटाबेस में आपको एक्टिव रखना है। soft delete है, यहाँ देखिए रिस्टोरिंग, ये सभी मेथड्स क्या है कि आपको ट्रेट में देखने को मिलेंगे और इन सभी मेथड्स को आप जो यूज़ कर पाएंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर। यहाँ पर देखिए ये डिलीटेड एट बोर्ड है कि अभी मेरे पास है नहीं, वो इसलिए क्योंकि हमने चेंजेस किए और उसे हमें दोबारा से माइग्रेशन रन करनी रहेगी। तो अब यदि हम डेटाबेस में यदि अपने चलते हैं तो वहाँ पर हमें एक डिलीटेड एट कॉलम हमें मिल जाएगा अपने टेबल के अंदर। तो मैं इसको लास्ट में जा करके मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिलीटेड एट अभी नल आ रहा है क्योंकि कोई भी आइटम हमने अभी डिलीट नहीं किया है। यहाँ पे उसने एक कॉलम ऐड कर दिया जो कि हमने सॉफ्ट डिलीट्स अपने माइग्रेशंस के अंदर जो हमने ऐड की थी उसकी वजह से। अभी हम क्या करते हैं कि एक रिकॉर्ड को फिर से हम जो है अब हम डिलीट करते हैं, ठीक है। तो हमने देखिए वापस से हम इस जो कमांड को अब हम रन करते हैं, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। देखिए आइटम डिलीट हो चुका है, हमें 8 यहाँ पर मिल रहे हैं। लेकिन यदि आप यहाँ पर देखेंगे तो जो यूज़र आईडी 1 है वो अभी आपको यहीं पर मिलेगी, वो परमानेंट डिलीट नहीं होगी। यहाँ पर देखिए 1 है और यहाँ पर देखिए डिलीटेड एट कॉलम उसने फिल कर दिया है कि भाई डिलीटेड एट इतने बजे ये डिलीट हुआ था आइटम, ठीक है। अभी 8 है यहाँ पे, मैं इसको दोबारा रिफ्रेश करता हूँ। अब देखिए यहाँ पर 7 हो चुका है, मैं इसको दोबारा करता हूँ तो यहाँ पर देखिए 6 हो चुके हैं, यानी कि 3 आइटम मैंने क्या किया कि डिलीट कर दिया। अब 3 आइटम के आप डिलीटेड एट आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इससे क्या होगा, आपका जो रिकॉर्ड है वो परमानेंट डिलीट नहीं होगा, बल्कि यूज़र के लिए एक्सेसिबल नहीं होगा, यानी कि आप क्वेरी से आप उसको एक्सेस नहीं कर पाओगे, बट वो आपके डेटाबेस के अंदर रहेगा। तो यदि बाद में कोई अगर आपका मन बदलता है तो उस केस में आप उसको दोबारा से आप उसको रिस्टोर कर पाओगे उस डेटा को। अच्छा, यहाँ पे यदि आप फैच करना चाहते हैं कि यार मुझे वो रिकॉर्ड चाहिए जो डिलीट भी हो चुका है, तो आप उसको विद ट्रेस करके आप उसको फैच कर पाओगे इस तरीके से। देखिए अब आप यहाँ पर क्या है कि जो आपका रिकॉर्ड डिलीटेड एट है वो भी आपको मिल रहा है। देखिए यहाँ पे डिलीटेड एट आपकी यहाँ पे प्रॉपर्टी है और फील्ड है, देखिए यहाँ पर भी है, सेकंड आइटम का भी है। तो इस तरीके से यदि आपका रिकॉर्ड यदि डिलीटेड है तो भी यदि आप फैच करना चाहते हैं साथ में उन रिकॉर्ड के जो डिलीटेड नहीं है, तो आप विद ट्रेस्ड फंक्शन आप यूज़ करके आप वहाँ से गेट कर सकते हैं। अब यदि आप चाहते हैं कि मुझे सिर्फ जो है ट्रेस्ड चाहिए, यानी कि वो आइटम जो सिर्फ डिलीटेड है, तो आप यहाँ पे इस तरीके से आप करेंगे तो यहाँ पे देखिए 3 आइटम आपके डिलीटेड एट मिलेंगे। जैसा कि हमने यहाँ पे डेटाबेस के अंदर देखा था कि वहाँ पे 3 आइटम डिलीटेड एट थे। तो अभी तीनों आइटम यहाँ से डिलीट हो चुके हैं और ये आइटम यहाँ पे डिलीटेड एट प्रॉपर्टी उनकी फील्ड है, उनकी डेट के साथ में कि वो कितने तारीख को और कितने बजे वो आइटम डिलीट किया गया था डेटाबेस से। अब क्या करते हैं कि ये जो आईडी 2 है उसको हम क्या करते हैं कि उसको रिस्टोर करते हैं। रिस्टोर यानी कि यूज़र चाहता है कि आप उसको दोबारा से एक्टिव कर दो उस अकाउंट को या फिर कुछ इस तरीके से, तो आप इसको इस तरीके से आप यूज़र ओनली ट्रैश्ड कर सकते हो या विद ट्रैश्ड कर सकते हो, बट यहाँ पर आपको आईडी पास करनी रहेगी कि आप किस आईडी को आप रिस्टोर करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं जो पास कर रहा हूँ कि वेयर जो आईडी होगी वो 2 हो जाएगी। इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं कि मुझे जो आईडी 2 है जिस यूज़र की उसको हमें सिर्फ रिस्टोर करना है किसी एक अकाउंट को ही। तो मैं इसको दोबारा से मैं इसको सेव करता हूँ और वापस ब्राउज़र पर चल के मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। तो यहाँ पर आईडी 2 देखिए यहाँ पर डिलीटेड एट कॉलम अभी फील्ड है, लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं कि इसको हम रिस्टोर कर रहे हैं। तो रिस्टोर करने के बाद हम इसको फैच करेंगे। तो मैं इसको ज़्यादा रिफ्रेश करता हूँ, फिर से मैंने इसको रिफ्रेश किया। अब आप देखिए यहाँ पे 1 आइटम बचा है, सॉरी दो आइटम बचे 3 में से, बट यहाँ पर जो आईडी 2 है वो देखिए यहाँ पे नल हो चुकी है, यानी कि अब वो डिलीटेड एट से हट चुका है, अब वो आपके एक्टिव रिकॉर्ड में आ चुका है। अब आप उसको नॉर्मल क्वेरी से आप उसको एक्सेस कर पाओगे, ठीक है। अभी क्या चीज़ करना है कि आप ये चाहते हैं कि भाई सभी के सभी आइटम एक साथ हमारे रिस्टोर हो जाए, या फिर 1 बाय 1 करना चाहते हैं, या फिर एक साथ करना चाहते हैं। तो यदि आप एक साथ करना चाहते हैं तो आप इसको इस आईडी को आपको यहाँ से हटा देना पड़ेगा और यहाँ पे जो भी ट्रैश्ड वाले आइटम है उनको क्या करना रहेगा कि आपको रिस्टोर करना रहेगा। मैं इसको वापस से रिफ्रेश करता हूँ। ये जो आइटम है ये देखिए एम्प्टी एरे आ चुका है और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पे डिलीटेड एट भी नल हो चुका है। It means कि वो आइटम हमें डिलीट हो चुका है। बट अब क्या है कि अब आप ऐसा चाहते हैं कि अब आप एक रिकॉर्ड को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, यानी कि आप ये नहीं चाहते कि वो वन हमें डेटाबेस में मिले, बट आप उसको डिलीट करना चाहते हैं। तो वहाँ के लिए आपको यहाँ पे फोर्स आपको डालना पड़ेगा कि भाई मैं इस आइटम को फोर्सफुली मैं डिलीट करना चाहता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या क्या करना रहेगा कि आपको फोर्स डिलीट आपको मेथड यहाँ पे यूज़ करना रहेगा कि आपने फोर्सफुली आपने इसको डिलीट किया हुआ है। तो अब मैं इसको करता हूँ रिफ्रेश, तो अब ये डेटाबेस में भी आपको नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने उसको फोर्सफुली डिलीट कर दिया है। तो मैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ, अब देखिए आईडी 1 यहाँ से गायब हो चुकी है। तो इस तरीके से आप क्या चीज़ करेंगे कि आप फोर्सफुली आप जो आइटम को डिलीट भी कर सकते हैं, यानी कि जो पहले की तरह जो लारावेल यूज़ करता है डिलीट का उस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। बट यदि आप चाहते हैं कि वो ट्रैश में मिले मुझे, यानी कि मैं उसको दोबारा से रिकवर कर सकूँ उस डेटा को, तो आप उसे फोर्सफुली डिलीट ना करके आप उसको नॉर्मल आप डिलीट करेंगे। यदि इससे रिलेटेड आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसको जरूर जवाब दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।